नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, पश्चिम बंगाल के पुरुलिया ज़िले में एक रेलवे स्टेशन है बेगुनकोडोर। पुरुलिया स्टेशन से लगभग 50 किलोमीटर दूर है गांव बेगुनकोडोर, जहां लोगों की मांग पर वहां बेगुनकोडोर स्टेशन खोला गया। यह रेलवे स्टेशन वर्ष 1960 में खुला था और इस स्टेशन के खुलने के बाद सब कुछ ठीक था, पर बाद में यहाँ बहुत अजीबोगरीब घटनाएं घटने लगी। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में यह अफवाह उड़ी कि किसी महिला का भूत ट्रेन के आगे आगे दौड़ता है, कभी कभी प्लेटफॉर्म पर नाचता है, कभी तो महिला का भूत ट्रेन से भी दौड़ कर आगे निकल जाता है। आरंभ में तो रेलवे स्टेशन के कर्मचारियों की बात को झूठा माना जाता रहा, लेकिन असली परेशानी तब शुरू हुई जब उस समय के स्टेशन मास्टर और उनका परिवार रेलवे क्वार्टर में मृत पाए गए। वहां रहने वाले ग्रामवासियों का कहना था कि इनकी मौत में उस महिला भूत का ही हाथ है। स्टेशन पर जो भी कर्मचारी नियुक्त होकर आता था वह कुछ समय बाद ही महिला भूत की बात कहकर कर्मचारी वहां से काम ही छोड़कर डर कर चले जाते थे। जब भी किसी रेलवे कर्मचारी की बेगुनकोडोर स्टेशन पर पोस्टिंग होती थी, वे तुरंत ही वहां जाने से मना कर देते थे। डर के मारे ना तो कोई यात्री इस स्टेशन पर उतरता था और ना ही इस स्टेशन से ट्रेन में चढ़ने के लिए कोई जाता था। उसके बाद से ही पूरा का पूरा स्टेशन सुनसान हो गया। अब यह पूरा स्टेशन ही भूतिया स्टेशन कहलाने लगा। इस स्टेशन पर भूत की बात पुरुलिया जिले से लेकर कलकत्ता और यहाँ तक कि रेलवे मंत्रालय तक पहुंच चुकी थी। यह बात रेलवे के रिकॉर्ड में आज भी मौजूद है। जो भी ट्रेन इस स्टेशन से होकर गुजरती थी, उसके लोको पायलट स्टेशन आने से पहले ही ट्रेन की गति को बढ़ा देते थे ताकि वे जल्द से जल्द इस, इस स्टेशन को पार कर सकें। ट्रेन में बैठी सवारियां भी स्टेशन आने से पहले ही ट्रेन के सभी खिड़की दरवाजे बंद कर लेते थे। हालांकि 42 साल के बाद 2009 में गांव वालों के कहने पर तत्कालीन रेल मंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर इस स्टेशन को खुलवाया। तब से लेकर अब तक इस स्टेशन पर किसी का भूत तो नहीं देखा गया, लेकिन अभी भी लोग सूरज ढलने पर इस स्टेशन पर नहीं आते। अभी तकरीबन यहाँ 20 ट्रेनें रुकती हैं। भूतिया रेलवे स्टेशन के तौर पर विख्यात इस स्टेशन पर दिन के उजाले में पर्यटक भी घूमने आते हैं। तो दोस्तों, यह था भारतीय रेलवे का एक ऐसा रेलवे स्टेशन जो लगातार 42 वर्षों तक बंद रहा, केवल एक महिला भूत दिखने के कारण। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी प्रेस करें जिससे आप हमारी कोई भी वीडियो मिस न कर सकें। धन्यवाद, नमस्कार।